Hi guys, Vivek here. आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ B C A versus B versus B S C in I T versus B S C in C S. तो आज के इस वीडियो में आपको इन तीनों के बीच में डिफरेंस पता चलने वाला है, इन तीनों में क्या क्या डिफरेंस है, आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना चाहिए, कौन सा कोर्स बेस्ट है, आपको सब कुछ पता चलने वाला है। तो स्टार्ट करता हूँ इस वीडियो को बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फुल फॉर्म से। सबसे पहले डिफरेंस तो यहीं आ जाता है, मतलब इनका फुल फॉर्म आप कोर्स का जान लीजिए, डिफरेंस नहीं है, ये तो हर कोर्स का अलग अलग ही नाम होता है। फुल फॉर्म BCA का मतलब होता है bachelor in computer application. BSc IT मतलब bachelor of science in information technology, ये IT में रहेगा। और BCS है bachelor of science in computer science. तो कोर्स टाइप अब हम जान, BCA एक ट्रेडिशनल टाइप का कोर्स है, ट्रेडिशनल टाइप का कोर्स नहीं है, प्रोफेशनल टाइप का है। और BSc IT और BSc CS एक ट्रेडिशनल टाइप के कोर्सेस हैं। ड्यूरेशन भी तीनों में सेम होता है, थ्री ईयर थ्री ईयर का कोर्स होता है। पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बहुत बड़ा डिफरेंस है, पर बहुत से बच्चे इन डिफरेंस के बारे में जान नहीं पाते और एडमिशन उनका अच्छे से नहीं हो पाता है। तो आप ये गलती ना कर दिए। अगर आप ट्वेल्थ के बाद इन तीनों में से किसी कोर्स के बारे में डिफरेंस जानना चाहते हैं तो जान लीजिए और इसके मुताबिक एडमिशन ले लीजिए, सारी बातें जान लीजिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो BCA के लिए है, साइंस ट्वेल्थ में साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स तीनों फील्ड से चलेगा। और BSc IT में जो है उसमें साइंस और कॉमर्स, जिस कॉमर्स वाले स्टूडेंट जिन्होंने मैथ्स लिया हो, मैथ्स वाले स्टूडेंट ही जा सकते हैं जिन्होंने कॉमर्स लिया हो BSc IT में। और BSc CS में केवल ओनली साइंस वाले, BSc CS में केवल साइंस वाले स्टूडेंट को ही अलाउ करते हैं सारे कॉलेजेस में, और कॉमर्स और आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स नहीं जा सकते। जो सैलरी में डिफरेंस है वो है, सैलरी अगर आप BCA करेंगे, सैलरी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। BCA करेंगे तो आपको minimum salary twenty to fifty K तक मिल सकती है, क्योंकि ये प्रोफेशनल टाइप का कोर्स है। अब इन तीनों को कोर्स करने के बाद बनेंगे आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही, पर कोर्स का टाइप में एप्लीकेशन बेस्ड कोर्स होता है BCA, और जो BSc IT और BSc CS होता है ये ट्रेडिशनल टाइप का कोर्स है। इसमें आपको एप्लीकेशन के बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता है, थियोरेटिकल चीज़ें इसमें ज़्यादा होती हैं, और BCA में प्रैक्टिकल चीज़ों के बारे में ज़्यादा बताया जाता है। और सैलरी भी BCA में ही ज़्यादा होती है। और हमारा सेकंड है BSc IT. BSc IT में भी आपको fifteen to thirty five K तक की सैलरी मिलेगी। फिफ्टीन थाउजेंड तो मिनिमम सैलरी मिलती ही तीनों में, और कोई बाकी बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है सैलरी में। सैलरी में केवल थोड़ा बहुत डिफरेंस ही है, पर BSc CA bachelor of computer application her colleges में अवेलेबल नहीं होता है, पर BSc IT, BSc CS her under graduate degree college में अवेलेबल होते हैं ये सारे कोर्सेज।
और हायर कोर्सेज आप इन तीनों के बाद कर सकते हैं, बी एम सी ए और कर सकते हैं M S C in M S C in C S I T, जो भी आप करना चाहें तीनों कोर्सेज के बाद कर, कर, कर सकते हैं। एम बी ए कर सकते हैं। ये सारे दरवाजे आपके लिए खुले रहेंगे, आप चाहे तीनों में आप कौन से भी गवर्नमेंट जॉब में जा सकते हैं। आपको और बाकी किसी चीज़ में डिफरेंस नहीं मिलेगा, केवल थोड़ा ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सैलरी में थोड़ा बहुत डिफरेंस है और कोर्स का टाइप भी थोड़ा डिफरेंस है। तो आपको अगर आपको बी बी सी ए में एडमिशन मिलता है तो सब पहली प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए कि बी सी ए, दूसरी अगर बी सी ए में ना मिले तो B S C I T या सी एस में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम टाइप के कोर्सेज होते हैं। आप इन तीनों कोर्सेज के और तीनों कोर्सेज क्या है, बी टेक और बी टेक और बी कर बी सेम होते हैं। आप चारों करके पांचों कोर्सेज से आप बनेंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियर, या आपको एक IT company में ही जॉब मिलेगा। तो कि चार तीनों चारों कोर्सेज के बाद कौन कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, बस सैलरी में थोड़ा डिफरेंस आ सकता है। पर वो भी आप अगर इसमें अगर जैसे आप बी सी ए में आप एम सी ए कर लिए तो आपको एम बी टेक वाले के बराबर की सैलरी आराम से मिल जाएगी, प्रपोशन प्रमोशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप इन तीनों कोर्सेज में से बी सी ए को पहली प्रायोरिटी दीजिए, बी और B S C C S को सेकंड दे सकते हैं और I T को थर्ड दीजिएगा। पर ऐसा कोई नहीं है थर्ड देना ज़रूरी नहीं, मतलब आपको पहला एडमिशन अगर आपको एडमिशन ट्राई करें कि बी सी ए में ही मिले, बी सी ए क्योंकि एक एप्लीकेशन बेस्ड डिग्री है, आपको इसके थ्रू जॉब फटाक से मिलेगी। और आपको कॉलेज सिलेक्ट करते टाइम पे एक तीन बातें याद रखनी है कि कॉलेज में प्लेसमेंट कैसे मिलते हैं, कॉलेज की फ़ीस कितनी है, आप अफोर्ड कर सकते हैं कि नहीं। कॉलेज की फ़ीस बहुत ज़्यादा दीजिएगा मत, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सैलरी इसमें आपको नहीं मिलने वाली है। इसमें एक एवरेज टाइप का डिग्री कोर्स है, इसमें बहुत ज़्यादा सैलरी नहीं मिलेगी आपको, इसलिए ज़्यादा इन पैसे इन्वेस्ट करके कुछ फ़ायदा नहीं है। और आपको तीसरी बात जो याद रखनी है कि वहाँ पर प्लेसमेंट उसी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना चाहिए जिसमें कम से कम सेवेंटी फाइव परसेंट स्टूडेंट्स का एडमिशन होता है और सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा सीट्स वहाँ पर फुल होती हो हर साल। तो अगर आपको ये डिफरेंस जानकर कुछ नॉलेज मिला हो तो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल पे नए आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हमारे चैनल पर ऐसे ही वीडियो आते रहते हैं, एजुकेशनल करियर ऑप्शन से रिलेटेड वीडियो आती रहती हैं। तो अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे इसी तरह के किसी और वीडियो में। Thank you very much.